हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने परिवार exampur में स्वागत है। मैं Vivek mission CDS 2 2018 के लिए बहुत ही स्पेशल ECOLOGY AND ENVIRONMENT से जुड़े हुए कुछ खास क्वेश्चंस प्लस इसके साथ साथ कुछ आर्ट एंड कल्चर हिस्ट्री के भी क्वेश्चंस होंगे, ठीक है, इसके कुछ हिस्ट्री के भी क्वेश्चंस होंगे, तो आप सभी लोग बने रहिएगा, सारे क्वेश्चंस करेंगे। 14-15 क्वेश्चन ECOLOGY ENVIRONMENT के हैं और लगभग 20 questions art and culture history से हैं। क्लियर है? तो क्वेश्चन नंबर वन, क्वेश्चन नंबर 1, ठीक है, चलिए शाबाश, बहुत अच्छे, एक सेकेंड, ठीक है। फिर which among the following multilateral environment agreements is not correctly paired with the respected issue it deals with? Question समझ में आ रहा है? एक तरफ आपको एक प्रोटोकॉल, एक एग्रीमेंट दे रखा है, दूसरी तरफ उसका इश्यू बता रखा है कि वो किस चीज से रिलेट करता है। जैसे आपको मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल दे रखी है, तो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल किससे संबंधित है? Montreal protocol, Montreal protocol is associated with the ozone depleting substances. आपको नॉट करेक्टली पेयर्ड बताना है, इज नॉट करेक्टली पेयर्ड। बच्चा आप तीन चार चीजों का बहुत ध्यान रखना, ओनली वर्ड का, इज नॉट वर्ड का, ये दो और एक ऑल वर्ड होता है। ये यूपीएससी अपने क्वेश्चंस में इनसे बहुत ज्यादा इस तरह के क्वेश्चंस पुट करके पूछती है। तो नॉट, तो मॉन्ट्रियल बिल्कुल सही है, ओजोन डिप्लीटिंग सब्सटेंसेस के ऊपर ये प्रोटोकॉल हुई थी 1987 में कि जितने भी ओजोन डिप्लीटिंग सब्सटेंसेस होते हैं जैसे क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स, इन सब का जो प्रोडक्शन उसको रोका जाएगा। क्लियर है? सेकंड हो जाती है बोन कन्वेंशन। तो बोन माने हड्डियां होती हैं, हड्डियां बहुत खोखली हल्की होती हैं, किसकी? बर्ड्स की। तभी जो बर्ड्स वगैरह होती हैं जो हिमालय वगैरह से या साइबेरिया से भारत आ जाती हैं, तो जो माइग्रेटरी स्पीसीज हैं, जो प्रवासी प्रजातियां हैं बर्ड्स की, पक्षियों की, वो जब एक जगह से दूसरी जगह जाती हैं तो उनके ऊपर क्या सिस्टम है वो आ जाता है आपका बोन कन्वेंशन ऑफ 1979।
डी वाला है रोटरडैम कन्वेंशन। अच्छे से सुनते रहिए, आंसर आपका बोल्ड है पहले ही, ज्यादा दिमाग आपको नहीं लगाना पड़ेगा, आपको सीखना पड़ेगा चीजों को। Consensual international trade in certain hazardous chemicals and pesticide. For example Bharat और बांग्लादेश के बीच में कोई एक एग्रीमेंट होता है कि हम वहां से कुछ केमिकल अपने देश में लेकर आएंगे और यहां से कुछ केमिकल से पेस्टिसाइड बना के हम बांग्लादेश बेचेंगे। कंसेंसस है ना, हम दोनों एक दूसरे से मिलकर कर रहे हैं। तो केमिकल हजार्डस सब्सटेंसेस के बीच का जो व्यापार है वो किससे होता है? रोटरडैम। कैसे याद करोगे? जो रोटिंग वाली चीजें होती है, सड़ी गली चीजें, वो हजार्डस होती हैं, याद हो जाएगा। अब आ जाता है सर ये बेसल कन्वेंशन किसके लिए है? ये बेसल कन्वेंशन किसके लिए है? तो ये लिविंग मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म के लिए नहीं है। Living modified organism, living modified organism का मतलब है बच्चा जैसे कोई बैक्टीरिया है, जैसे क्या है कोई बैक्टीरिया, बैक्टीरिया को आपने मॉडिफाई कर दिया है किसी और चीज के काम के लिए, तो है तो बैक्टीरिया लिविंग ही, तो उसके जो ऐसे बैक्टीरिया जो लिविंग है लेकिन उनकी जीन्स में बदलाव कर दिया है, ऐसों को बोलते हैं लिविंग मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म। इनके लिए बनी है 2000 की कार्टेजेना प्रोटोकॉल। कौन सी प्रोटोकॉल? कार्टेजेना। फिर कहोगे सर ये बेसल कन्वेंशन किससे संबंधित है? तो ये जो हजार्डस वेस्ट होता है ना, हजार्डस वेस्ट और उसको ट्रांसबाउंड्री एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाने में, एक देश से दूसरी जगह पहुंचाने में जो भी हजार्डस वेस्ट होता है उसको एक जगह से दूसरी जगह ले जाने पहुंचाने, साथ साथ उसके डिस्पोजल से संबंधित है, तो उसको लेकर भी जाया जाएगा और उसका डिस्पोजल भी होगा। याद रखिएगा इसमें रेडियो एक्टिव वेस्ट शामिल नहीं है। इसमें रेडियो एक्टिव बेस, जो रेडियो एक्टिव वेस्ट होता है, रेडियोधर्मी अपशिष्ट पदार्थ, वो शामिल नहीं है। बाकी जितना भी हजार्डस वेस्ट होता है, हानिकारक अपशिष्ट पदार्थ होता है, अगर आप उसे एक देश से दूसरी जगह लेके जाते हैं, फॉर एग्जाम्पल मान लो मरकरी है, एक जगह इकट्ठा हो गया, आप उसे दूसरी जगह लेकर जा रहे हो, तो उसके डिस्पोजल से संबंधित, उसकी मूवमेंट से संबंधित जितने भी रूल्स रेगुलेशन होते हैं वो किसके द्वारा है? Basel convention. क्लियर है बात? चलिए तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? सी। सी करेक्टली पेयर्ड नहीं था, जबकि लिविंग मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म किसके वजह से है? Cartagena protocol. चलिए नेक्स्ट क्लास, बहुत अच्छे बेटा, अभी आप लोग परेशान मत होइए, सीडीएस वाले आप लोग अभी जितनी क्लासेस हैं उनको कोशिश कीजिए, इतना ज्यादा आपको टेंशन होने की जरूरत नहीं है।
चलिए बताइए, शाबाश, बहुत अच्छे, गुड। सेकंड क्वेश्चन कहता है कि किसी भी जगह को बायोडायवर्सिटी हॉटस्पॉट बनने के लिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बायोडायवर्सिटी हॉटस्पॉट, जैव विविधता का जो हॉटस्पॉट होता है, जैव विविधता का मतलब है जैसे एक इलाका, यहाँ पे बहुत अलग तरह के पेड़ पौधे पाए जाते हैं, बहुत अलग-अलग तरह के यहाँ पे जानवर पाए जाते हैं। जैव विविधता, बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी, जिसे बायोडायवर्सिटी भी कहते हैं, तो बायो मतलब जीवन और जीवन के डाइवर्स फॉर्म, अलग-अलग प्रकार का जीवन। तो किसी जगह को बायोलॉजिकल हॉटस्पॉट डिक्लेयर करने के लिए कौन से दो स्ट्रिक्ट क्राइटेरिया अपनाने पड़ते हैं? तो पहला आता है कि region must contain at least 0.5% और 1500 species of vascular plant as endemic. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, 0.5% और 1500। मुझे लगता है क्वेश्चन आपको दिखाई नहीं दे रहा होगा, समझ रहे हैं? चलिए, तो पहली बात, जैसे मान लो कि हमारे यहाँ पे जो वेस्टर्न घाट हैं, हमारे यहाँ पे जो वेस्टर्न घाट हैं, हमारे यहाँ के जो पश्चिमी घाट हैं, उन्हें हम क्या कहते हैं कि वो बायोलॉजिकल हॉटस्पॉट है। वो क्या है? बायोलॉजिकल हॉटस्पॉट। तो उसमें क्या कहा गया है, पहली कंडीशन है कि वहाँ पे या तो 0.5%, 0.5% या 1500 अलग-अलग प्रकार के वास्कुलर पौधे, वास्कुलर पौधे का मतलब समझ रहे हैं, जिसके अंदर जाइलम फ्लोएम होती है, जिसके अंदर जाइलम फ्लोएम होती है, टेरिडोफाइटा ग्रुप के जो होते हैं, एक तो ब्रायोफाइटा, एक ब्रायो थैलोफाइटा, ब्रायोफाइटा और एक होता है टेरिडोफाइटा। तो टेरिडोफाइटा ग्रुप के जिनके अंदर जाइलम फ्लोएम होता है, कितने होने चाहिए? 1500 या 0.5%। सेकंड कंडीशन कहती है, और ये एंडेमिक होने चाहिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट, दो तीन तरह की प्रजातियाँ होती है एंडेमिक। एंडेमिक का मतलब है ये ऐसी प्रजाति होती है जो उस खास इलाके में पाई जाती है, पश्चिमी घाट में ही पाई जाती है, उसके अलावा वो स्पीसीज कहीं नहीं पाई जाती। बहुत बार पूछ लेता है कि एंडेमिक स्पीसीज क्या होती हैं, तो यह वो प्रजातियाँ होती हैं जो एक खास इलाके में पाई जाती हैं। तो वो भी 1500 या 0.5% जो चाहिए वो भी कैसे होनी चाहिए? एंडेमिक। इसका अगला आ जाता है सेकंड पॉइंट जो कहता है कि और 70%, लगभग 70% जो इसकी वेजिटेशन है, प्राइमरी वेजिटेशन, वो लॉस्ट हो चुकी हो, तो डेट इज अगर ये दोनों कंडीशन फुलफिल करता है तो उसे हम क्या नाम देते हैं? बायोडायवर्सिटी हॉटस्पॉट। तो इसका answer both 1 and 2, option number C. Next, और ये एक साइंटिस्ट हुए हैं जिन्होंने बात कही है, Norman Myers, Norman N O R M A N M Y E R S, उन्होंने किताब लिखी थी द एनवायरमेंटलिस्ट, उसमें ये बात कही थी उन्होंने, ये दोनों चीजें बताई थी। शाबाश। नेक्स्ट, क्लियर है? चलिए शाबाश, बिल्कुल सही। Next, the red data book, बहुत बार क्वेश्चन आता है, International Union for Conservation of Nature IUCN publish करती है रेड डेटा बुक। तो क्वेश्चन पूछा गया है कि जो रेड डेटा बुक होती है जिसमें इंडेंजर्ड स्पीसीज, देखो एक अभी मैंने बताया एंडेमिक स्पीसीज, एंडेमिक स्पीसीज जो एक खास रीजन में पाई जाती हैं, एक खास रीजन में पाई जाती हैं। एक होती है इंडेंजर्ड स्पीसीज जिनकी संख्या बहुत कम बची हुई होती है। तीसरी होती है एक्सटिंक्ट स्पीसीज, एक्सटिंक्ट स्पीसीज जो गायब हो चुकी हैं दुनिया से। एक होती है वल्नरेबल जो कुछ समय बाद किसकी कैटेगरी में आ जाएंगी, इंडेंजर्ड की कैटेगरी में आ जाएंगी। तो इस तरह की ये लिस्ट होती है रेड डेटा बुक जिसे आईयूसीएन पब्लिक पब्लिश करती है। तो कहा गया है कि उसमें कितने प्रकार के होते हैं एनिमल्स, प्लांट, फंजाई, किस किस को वो नाम देती है, मतलब सिर्फ एनिमल्स के लिए वो एंट्री करती है या सिर्फ प्लांट्स के लिए, फंजाई के लिए या तीनों के लिए? फटाफट से बताएंगे। शाबाश, वेरी गुड, वेरी गुड। तो बच्चा इसमें डी, ऑप्शन नंबर डी, इसमें एनिमल्स की भी एंट्री की जाती है जो एनिमल्स की स्पीसीज गायब हो रही हैं, इसमें प्लांट्स की भी की जाती है और इसमें फंजाई की भी की जाती है, इसमें तीनों की एंट्री की जाती है। ये अच्छे से नोट कर लीजिएगा, आपको पता नहीं होगा। एनिमल्स, प्लांट, फंजाई तीनों की एंट्री की जाती है। Red data book IUCN publish करती है। बहुत अच्छे, चाहिए, चलिए शाबाश। नेक्स्ट, शाबाश, वेरी गुड, शाबाश, बहुत अच्छे। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कार्टाजेना प्रोटोकॉल, अभी बताया था मैंने 2000 में ये साइन हुई थी Cartagena protocol. Cartagena protocol on bio safety to the convention on biological diversity 29 जनवरी 2000 को अडॉप्ट की गई और 11 सितंबर 2003 को इफेक्टिव हुई। ठीक है, 171 पार्टीज हैं, बताइए फटाफट से। शाबाश, कार्टेजेना प्रोटोकॉल, गुड, बहुत अच्छे, गुड। एक्चुअल में ये जो हुई थी ना, ये मॉन्ट्रियल में हुई थी, ये जो उस साल हुई थी ये मॉन्ट्रियल में, लेकिन ये ओरिजिनली जो होनी थी ये कार्टेजेना में होनी थी ओरिजिनली, कोलंबिया, परंतु फिर तो इसका नाम इसीलिए कार्टाजेना ही पड़ गया। लेकिन ये जो मीटिंग एक्चुअली हुई थी कहां पे हुई थी? मॉन्ट्रियल, 29 जनवरी 2000 और 11 सितंबर 2003 से इफेक्टिव हो गई। शाबाश। किसके लिए ये अभी बताया था आपको कि लिविंग मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म, ये बायोसेफ्टी के लिए लिविंग मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म कि ऐसे बैक्टीरिया वगैरह जिनको इंसान की हेल्प करने के लिए मॉडिफाई कर दिया गया है, लिविंग मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म के लिए। शाबाश। फोर्थ का सी, क्वेश्चन नंबर 5, शाबाश, जिसे लिविंग मॉडिफाई के लिए कर दिया गया है। नेक्स्ट आ जाता है आपका क्योटो प्रोटोकॉल। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्योटो प्रोटोकॉल के ऊपर, ये सारे के सारे इंपॉर्टेंट प्रोटोकॉल्स हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है क्योटो प्रोटोकॉल, क्योटो प्रोटोकॉल, बहुत अच्छे, बताइए, शाबाश, वेरी गुड, शाबाश, शाबाश। It is legally binding for annex 1 countries, for annex 1 countries, मतलब इसमें कई प्रकार की कंट्रीज होंगी। इसी में दोहा अमेंडमेंट हुआ है, इसी में दोहा अमेंडमेंट हुआ है क्योटो प्रोटोकॉल में ही 2012 से 2020 के लिए। शाबाश। क्योटो जापान 11 दिसंबर 1997 को इस पे साइन हुए, ठीक है। 16 फरवरी 2005 से ये लागू हुई। चलिए एक सौ बानवे कंट्रीज हैं इस पे अभी जो हैं, 192। गुड। इसमें एनेक्स 1 कंट्रीज हैं, इन पे लीगली बाइंडिंग है। उसके बाद में it is emerged from the deliberations of COP 3 to the UNFCCC, बिल्कुल सही, गुड गुड। तो कौन कौन से हैं इसमें?
तो इसका आंसर होगा पहला और दूसरा। हालाँकि इसके मुझे लग रहा है इसका तीसरा भी होगा, एक सेकंड रुकना, इसका तीसरा भी होना चाहिए, इसका तीसरा भी होना चाहिए। Good. Carbon dioxide, methane, nitrous oxide, N two O, hydrofluorocarbons, perfluorocarbon PFC and sulphur hexafluoride S F छह, इसको हटाने के लिए है। क्लियर है? और इसमें क्या है कि इंडिविजुअल, इसका मुझे लग रहा है तीनों होने चाहिए, क्योंकि इंडिविजुअल ग्रीन हाउस को तो कम करना होगा, इंडिविजुअल ग्रीन हाउस गैसेस के एनिमेशन को। अब इसमें यहाँ पे ग्रीन हाउस दे रखा है, ग्रीन हाउस गैस नहीं दे रखा, तो ये वाली थोड़ी सी दिक्कत है, इसलिए इसका आंसर क्या रखा गया है कि मैं भी पहला और दूसरा, कि ग्रीन हाउस गैस ना होके सिर्फ क्या कह रखा है, ग्रीन हाउस। ग्रीन हाउस का तो कोई मतलब नहीं है जब तक हम ग्रीन हाउस गैसेस ना करें, जब तक हम ग्रीन हाउस गैसेस ना लिखें। कौन कौन सी छह gases, CO two, C H four methane, hexafluoride, H F C, P F C, N two O, इन सबको ये ग्रीन हाउस गैसेस हैं जिनका एमिशन कम करना है। लेकिन इसमें ध्यान से देखोगे तो वर्ड कौन सा इस्तेमाल हुआ है, ग्रीन हाउस गैस नहीं लगाया उन्होंने जानबूझकर धोखा देने के लिए कि हम लोग ग्रीन हाउस समझते ही तुरंत आंसर देने लगते हैं, जबकि ये क्या है, ग्रीन हाउस गैसेस का अगर यहां पे आता तो आपका आंसर तीनों होता। तो इसका आंसर क्या होगा, पहला और दूसरा। नेक्स्ट, नेक्स्ट, शाबाश। Which among the following is the most abundant greenhouse gas in the earth atmosphere? Most abundant greenhouse gas. ये क्वेश्चन बच्चा कई तरीके से आ जाता, कई तरीके से आ सकता है, कई तरीके से आ सकता है, कई तरीके से क्वेश्चन आ सकता है आपसे, तो आप उसी तरीके से लिखते रहिएगा कि कौन सी अर्थ एटमॉस्फेयर में ज्यादा है, कौन सी कम है। क्लियर है बच्चा? बहुत अच्छे, शाबाश, गुड। आपके अकॉर्डिंग क्या आंसर आ रहा है इसका? तो वाटर वेपर, बिल्कुल सही। सबसे ज्यादा जो ग्रीन हाउस गैस इफेक्ट करती है, ये सिस्टम क्या होता है इसको समझ लीजिए, क्वेश्चन कई तरीके आ सकता है। देखो ये एक हमारी अर्थ है, ठीक है, ये अर्थ के एक रोड है, रोड पे कार खड़ी है, जब अर्थ बहुत ठंडी थी, अर्थ बहुत ठंडी थी तो उस पर जीवन नहीं था। फिर धीरे धीरे क्या हुआ, कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ी और कार्बन डाइऑक्साइड वगैरह वायुमंडल में, एटमॉस्फेयर में आने लगी। अब ऊपर से जो सन की रोशनी आती थी, जिसे हम विजिबल लाइट कहते हैं, तो विजिबल लाइट की जो फ्रीक्वेंसी होती थी, वेवलेंथ होती थी, वो इस CO2 को क्रॉस कर जाती थी। अब यहाँ पर ये धरती गर्म हो गई, धरती पर जितनी चीजें वो गर्म हो गई। गर्म होने के बाद में बाबू ये जिस रूप में अपनी गर्मी को छोड़ते हैं उसे कहते हैं इंफ्रारेड। क्या कहते हैं? इंफ्रारेड। इंफ्रारेड की जो वेवलेंथ फ्रीक्वेंसी होती है उसको CO2 जाने नहीं देती, उसको क्या कर लेती है, रोक देती है, कुछ हद तक उसको ट्रैप कर लेती है। रोकने को इंग्लिश में क्या कहेंगे, ट्रैप। अब अगर गर्मी ट्रैप हो गई एटमॉस्फेयर में तो जाहिर सी बात है इसका टेम्परेचर बढ़ेगा। तो पहले बहुत सारे पेड़ पौधे हुआ करते थे, धीरे धीरे टेम्परेचर बढ़ा, धरती रहने लायक बनी। तो ग्रीन हाउस गैसेस जो हैं वो हमारे लिए लिए जीवनदायक भी हैं। इनकी वजह से धरती का तापमान दिन में ज्यादा गर्म नहीं होता, रात में ज्यादा ठंडा नहीं होता, जैसे मून पे होता है। तो हमारे लिए लाइफ सेविंग भी है। बट पेड़ कटते गए, इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन हुआ और इनकी मात्रा बढ़ती गई, मात्रा बढ़ती गई, बढ़ती गई, बढ़ती गई, ये ज्यादा हीट को रोकने लगी। फिर कौन सी आ गई आपके सामने, तीन चार और आ गई, जैसे कि एच टू ओ जिसे वाटर वेपर कहते हैं, carbon dioxide, C H four, ozone. ये सारी की सारी क्रम है, पहले नंबर पे, दूसरे पे, तीसरे पे, चौथे पे। ये जो गैसेज हैं ये इसी क्रम में गर्मी को रोकती रही, वैश्विक टेम्परेचर बढ़ता रहा, ग्लोबल जो तापमान है अर्थ का वो बढ़ता रहा, जिससे ग्लेशियर पिघलने का खतरा हो गया है, जिससे कि बहुत सारे शहर कंट्री डूबने का खतरा हो गया है। उसके साथ साथ जो मौसम का चक्र होता है उसका भी बदलने का एक खतरा सामने आ गया है। तो उसी के लिए क्योटो प्रोटोकॉल भी थी, बाद में उसमें दोहा अमेंडमेंट हुआ है। तो साथियों इसका आंसर क्या हो जाएगा, सबसे ज्यादा कौन सी परेशान करती है, वाटर वेपर 36 से 72, बाकी 9 से 26, 4 से 9 और 3 से 7%। इसके अलावा भी छोटी छोटी होती है, जैसे सल्फर हेक्साफ्लोराइड एस एफ छह, H F C, P F C, clear है, N two O, nitrous, nitrogen, nitrous oxide, ये सारे के सारे क्या करते हैं, धरती का टेम्परेचर बढ़ाने में हेल्प करते हैं। नेक्स्ट, गुड गुड, शाबाश। वाटर वेपर क्लियर हो गया, पहला दूसरा तीसरा चौथा। इंफ्रारेड से क्वेश्चन आ सकता है, जीवनदायिनी है, समुद्र का टेम्पर लेवल किससे बढ़ेगा, कार्बन डाइऑक्साइड सी एच फोर इनसे। ये जो बांध वगैरह बनते हैं उसमें जो वेजिटेशन डूब जाती है या जो आपके राइस वगैरह के खेत होते हैं उनसे भी निकलती है। गुड, वारिश आप प्लीज पढ़ाई कीजिए बेटा जी। द टेम्परेट ग्रासलैंड और shrub land biome is commonly known as, is commonly known as, बहुत अच्छे, जो टेम्परेट ग्रासलैंड होते हैं, जो टेम्परेट ग्रासलैंड होते हैं उनको क्या कहा जाता है? वेरी गुड, ग्रासलैंड के ऊपर क्वेश्चन आता है, टेम्परेट ग्रासलैंड्स को क्या कहा जाता है? टेम्परेट ग्रासलैंड्स को क्या कहा जाता है? प्रेरी, गुड, शाबाश। क्या कहा जाता है? स्टेपी, बिल्कुल सही। सेंट्रल एशिया में इनको स्टेपीज कहा जाता है। कनाडा और सा-, जो आपका नॉर्थ अमेरिका, यूएसए, कनाडा, इनमें आपको कहा जाता है, क्या कहा जाता है इसमें? प्रेरीज। क्या कहा जाता है बच्चा? प्रेरीज। फिर से समझ लीजिए, इसके अलग-अलग नाम होते हैं, इनका अलग-अलग नाम होते हैं इनके टेम्परेट ग्रासलैंड्स के। तो प्रेरीज कनाडा और अमेरिका, स्टेपीज सेंट्रल एशिया और वेल्ड साउथ अमेरिका में नहीं कहा जाता। वेल्ड पेम्पास, कैंपोस, अलग-अलग नाम है साउथ अमेरिका में। वेल्ड कहा जाता है ऑस्ट्रेलिया में। वेल्ड क्या कहा जाता है इनको? ऑस्ट्रेलिया में। तो तीसरा तो अपने आप रॉन्ग हो गया, तो कौन-कौन से सही हो गए? पहला और दूसरा, तीसरा अपने आप रॉन्ग हो गया। वारिस तुम पढ़ोगे नहीं पढ़ोगे? यस, दोनों को ब्लॉक कर दूँगा मैं, चुप से पढ़ाई कीजिए। शाबाश। टेम्परेट ग्रासलैंड, गुड, इनको साउथ अमेरिका में पेम्पास अलग-अलग नामों से जाना जाता है। नेक्स्ट आ जाता है आठवां क्वेश्चन। नेक्स्ट आ जाता है क्वेश्चन नंबर 8। शाबाश, good. The ranking of countries as the highest per capita emitters of carbon dioxide in the world takes into account their annual CO2 emissions from. समझने की बात है कि किसी भी कंट्री से जो कार्बन डाइऑक्साइड निकलती है, CO2 निकलती है, कि पर कैपिटा पर पर्सन किसी भी कंट्री की कार्बन डाइऑक्साइड कितनी रिलीज हुई है ENVIRONMENT में, एटमॉस्फेयर में, तो वो किस किस से लिया जाता है? तो जाहिर सी बात है फोसिल फ्यूल जलाने से तो लिया ही जाता होगा, क्लियर सी बात है, जैविक ईंधन। सेकंड चीज है सीमेंट मैन्युफैक्चरिंग इससे भी लिया जाता है, सीमेंट मैन्युफैक्चरिंग से भी लिया जाता है, लेकिन ये जो थर्ड पॉइंट है गलत है, इससे डिफॉरेस्टेशन को अकाउंट में नहीं लिया जाता। आपके किसी कंट्री में कितना वन कम हुआ है, कितना डिफॉरेस्टेशन हुआ है, इसको ध्यान में नहीं लिया जाता। फोसिल फ्यूल और सीमेंट मैन्युफैक्चरिंग को जब हम कार्बन डाइऑक्साइड का पर कैपिटा इनकम निकाल, पर कैपिटा एमिशन निकालते हैं, तब हम फोसिल फ्यूल से कितनी कार्बन डाइऑक्साइड निकली, नेक्स्ट क्वेश्चन, और सीमेंट मैन्युफैक्चरिंग से वो किया जाता है। ठीक है, वेरी गुड, शाबाश। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है question number 9, olive ridley turtles, olive ridley turtles के ऊपर, बहुत अच्छे, कहां पाए जाते हैं ओलिव रिडले टर्टल? ये क्वेश्चन ऐसे हैं जो आपने बहुत कम पढ़े होते हैं, इनको अक्सर कोई नहीं पढ़ाता। हालांकि मैंने अपनी उस क्लास में जो ENVIRONMENT और ECOLOGY की मैंने CDS 1 के लिए दी थी 3 घंटे की, उसमें ENVIRONMENT से जुड़ी हुई 3 घंटे में काफी जानकारी देने की कोशिश की है। हाँ बच्चा, लेकिन कितना डिफॉरेस्टेशन हो रहा है, कितना रिफॉरेस्टेशन हो रहा है, इसके आंकड़े सही नहीं होते, इसलिए नहीं लेते होंगे उसे। ओलिव रिडले टर्टल, ये आपको ये तो क्लियर है कि गहीर माथा सेंचुरी, गहीर माथा सेंचुरी है उड़ीसा, वहां पर ये बहुत ज्यादा मात्रा में पाए जाते हैं, नेस्टिंग करते हैं। और इनका एक बिहेवियर होता है कि ये सिंक्रोनाइज्ड नेस्टिंग करते हैं, और सिंक्रोनाइज्ड नेस्टिंग जो मास नंबर्स में करते हैं उसको क्या बोलते हैं? अरीबाडा। क्या बोलते हैं? अरीबाडा। और ये इतने बड़े, इतने बड़े कछुए बहुत सारे आ जाते हैं ना, तो छोटे छोटे ओलिव रिडले पूरा पट जाती है वो गहीर माता जो बीच होता है। और सेकंड गहीर माता कुछ दुनिया के यूनिक नेस्टिंग ग्राउंड है ओलिव रिडले टर्टल के। तो पहला और दूसरा दोनों सही हैं, सी। हाँ थोड़ा सा कलर इन्होंने अजीब कर दिए हैं। हॉकी वर्ल्ड कप का मस्कट भी था, बिल्कुल सही। बेटा मैं तो हिंदी में भी करा दूं ये, हालांकि सीडीएस के लिए पता नहीं कितने लोग देख रहे हैं उसे, क्योंकि मैंने सीडीएस का इस बार थोड़ा सा मेरे हाथों से निकल गया, चीजें हो नहीं पाई जिस तरीके से मैं चाहता हूं। बट चलिए इस 2019 के लिए मैं ट्राई कर रहा हूं कुछ अच्छी चीजों को लेने लेकर सारे सब्जेक्ट्स का एक साथ। Good. The thickness of stratospheric ozone layer, आपको पता है कि स्ट्रेटोस्फेयर हमारी जो लेयर्स होती हैं जैसे ट्रोपोस्फेयर, स्ट्रेटोस्फेयर, मीजोस्फेयर, उसके बाद में थर्मोस्फेयर हो जाती है, नीचे आयोनोस्फेयर हो जाता है। तो इसमें ये जो स्ट्रेटोस्फेयर है, ठीक है, ये 12 किलोमीटर से लेके इसमें 32 किलोमीटर तक बहुत ज्यादा मात्रा में ओजोन पाई जाती है, जो आपकी अल्ट्रावायलेट रेडिएशन से क्या करती है, सुरक्षा करती है, जिससे आपको रक्त कैंसर, डीएनए वगैरह चेंज हो सकता है। तो उसकी जो थिकनेस है, कितनी ओजोन है, उसे किसमें नापते हैं, डॉब्सन यूनिट्स। किसमें नापते हैं, डॉब्सन, क्योंकि डॉब्सन वो साइंटिस्ट थे जिन्होंने ओजोन की केमिकल प्रॉपर्टीज पे अच्छे से अध्ययन किया था। इन्होंने एक स्पेक्ट्रोफोटोमीटर, स्पेक्ट्रोफोटोमीटर डेवलप किया था, जिसे आप डॉब्सन मीटर कहते हैं। उस डॉब्सन मीटर के द्वारा डॉब्सन यूनिट्स, जैसे 1 किलो 2 किलो, इसी तरह डॉब्सन यूनिट्स में ओजोन थ्री मापी जाती है, मेजर की जाती है। Very good. नेक्स्ट, डॉब्सन जो ओजोन की थिकनेस मापते हैं, शाबाश। ओजोन गैस होती है ना बेटा, स्ट्रेटोस्फेयर, इसे तो बोलते हैं क्षोभ मंडल, और इसे बोलते हैं स्ट्रेटोस्फेयर को भी कुछ बोलते हैं समताप मंडल। समताप मंडल, इससे क्वेश्चन आएँगे सब, सब मैं पढ़ा चुका हूं, पर मैं क्या करूं, आप लोगों को नहीं पढ़ा पाया। नेक्स्ट आ जाता है Bhitarkanika, Pichavaram, Kundapur. Consider the following mangrove areas, which among the following is are situated on the eastern coast of India. इसमें से कौन सा हमारे पूर्वी तट पर स्थित है, कौन सा वेटलैंड पूर्वी तट पर स्थित है, कौन सा वेटलैंड पूर्वी तट पर स्थित है? पूर्वी तट है ना हमारा, उस पे कौन सा वेटलैंड स्थित, स्थित है? मैंग्रोव फॉरेस्ट है ये, गुड, तमिलनाडु में ही ये। देखिए तो पहला जो है भीतरकनिका, आई थिंक भीतरकनिका ही है वो, क्वेश्चन बिल्कुल सही। एक तो भीतरकनिका जो है ये, ये हो जाता है उड़ीसा, तो ये भी आपके पूर्वी तट पर है। इस तरीके से आप बनाओगे तो ये भी पूर्वी तट पर है, ये पूर्वी हो गया ईस्टर्न कोस्ट, ये वेस्टर्न कोस्ट हो गई। जो सेकंड वाला है आपका, जिसका नाम है पीछावरम, पीछावरम, ये तमिलनाडु में, तो ये भी ईस्टर्न कोस्ट पे हो गया। अब बचा ये कहोगे कि सर ये कहाँ है, कुंडापुर, तो ये कर्नाटका में है। कुंडापुर कहाँ पर है? कर्नाटका, और कर्नाटका इस कोस्ट पे तो है नहीं, इधर है। तो क्लियर हो गया कि पहला दूसरा आपके आंसर है, थर्ड से आपका कोई लेना देना नहीं है। मैंग्रोव फॉरेस्ट है बेटा, यूपीएससी है, बहुत ज्यादा पढ़ना पड़ता है।
ठीक है, बहुत अच्छे। थोड़ा गर्म पानी करवा दिया, ज्यादा गर्म नहीं है। Good. Sundarban West Bengal. Dachigam national park, सबसे पहले तो यही क्वेश्चन आता है कि डाचीगम नेशनल पार्क कहां पर है? डाचीगम नेशनल पार्क कहां पर है बताइए? डाचीगम नेशनल पार्क, तो ये आता है डाचीगम नेशनल पार्क है जम्मू कश्मीर में। डाचीगम नेशनल पार्क कहां पर है? जम्मू कश्मीर में। और यहां पर किसका प्रिजर्वेशन किया जाता है, किसका कंजर्वेशन किया जाता है? तो हंगुल, जिसे कश्मीरी हिरन भी बोलते हैं, कश्मीरी स्टैग भी बोलते हैं, हंगुल, हंगुल का कंजर्वेशन किया जाता है, जिसे कश्मीरी स्टैग भी कहते हैं। Very good. Next question, Kashmir, बहुत अच्छे, जम्मू कश्मीर। ठीक है बच्चा, क्वेश्चन नंबर 13, इसके बाद में जाना नहीं है अभी आपको, ये 14-15 क्वेश्चन करके हम लोग साइंस, साइंस नहीं सॉरी आर्ट एंड कल्चर के क्वेश्चंस करेंगे कुछ। हाँ बेटा, infinity, good. Consider the following statements regarding Keibul Lamjao National Park. Keibul Lamjao National Park Manipur, Loktak Lake, ये वर्ल्ड का इकलौता फ्लोटिंग पार्क है, floating park. Loktak lake, Loktak झील है, उसी पर है ये, ठीक है। तो उसी के बारे में कुछ कह रखा है कि ये लोकटक झील का पार्ट है, ये बात भी सही है। सेकंड कह रखा है कि ब्रो एंटलर डीलर, डियर या संगाई, संगाई मणिपुर का राजकीय पक्षी है, तो इसके प्रिजर्वेशन के लिए, इसके कंजर्वेशन के लिए बनाया गया है, बिल्कुल सही। फिर कहा गया है कि यहां पर इस नेशनल पार्क की खासियत है कि यहां पे बहुत सारे फ्लोटिंग प्लांट मटेरियल, जिन्हें फुमडी कहा जाता है, फुमडी पाए जाते हैं, फ्लोटिंग प्लांट मटेरियल इस झील के अंदर जिन्हें फुमडी कहा जाता है वो पाए जाते हैं। तो तीनों की तीनों बातें किसके भी, किसके लिए कही गई हैं? लोकटक लेक के अंदर Keibul Lamjao national park. Sangai festival भी होता है मणिपुर में, और जगह हो गई Manipur. Very good. Dancing deer भी बोलते हैं इसको, ब्रो एंटलर डियर या डांसिंग डियर। हाँ बच्चे, क्वेश्चन कलर होने की वजह से गड़बड़ हो गए, इसका मैं करता हूं नेक्स्ट टाइम से, सॉरी इस बार के लिए। तो तीनों बात सही है, तीनों नंबर बात सही है, शाबाश। सभी लोग आंसर करेंगे बच्चा, बहुत सारे लोग देख रहे हैं बट आंसर कम आ रहे हैं।
एक ही बात है बेटा, संगाई। नेक्स्ट क्वेश्चन, हम्म, नेक्स्ट आता है question number 14, Which among the following awards has been recently instituted by the government of India for individual or communities? कि आप वाइल्ड लाइफ को बचाने के लिए, जंगली जीवन को बचाने के लिए आप कितनी बहादुरी से काम कर सकते हैं, उसके लिए कौन सा अवार्ड गवर्नमेंट ने दिया है? ठीक है, बताइए फटाफट। गुड गुड, अरे ग्लास में दे जा यार। कौन सा अवार्ड है? तो Amrita Devi Bishnoi wildlife award, Amrita Devi Bishnoi, option number C, Amrita Devi Bishnoi wildlife protection award. ठीक है बच्चा, शाबाश। वाइल्ड लाइफ के प्रोटेक्शन के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट अवार्ड है ये। गुड। नेक्स्ट आ जाता है आपका question, wildlife brand ambassador Dia Mirza. ठीक है, कोई बात नहीं है, ग्रेजुएशन अगर डिस्टेंस से हो तो। शाबाश। नेक्स्ट आ जाता है कि जो लोग कोल माइनर्स होते हैं, कोयले की खदानों में काम करते हैं, कोयले की खदानों में काम करते हैं, उनको कौन सी बीमारी होती है? जो लोग कोयले की खदानों में काम करते हैं उन्हें कौन सी बीमारी होती है, बताइए प्लीज। तो देखिए लिख लीजिए, कोल माइनर्स को होती है न्यूमोकोनियोसिस, न्यूमोकोनियोसिस ये कोल माइनर्स को होती है। उसके अलावा ब्लू बेबी सिंड्रोम नाम की एक बीमारी होती है, ब्लू बेबी सिंड्रोम, हार्ट की ऑक्सीजन ग्रहण करने की क्षमता कम हो जाती है, blue baby syndrome, nitrate ion, nitrate ion, ये नाइट्रेट है, NO2 नेगेटिव नाइट्राइट। सेकंड आ जाता है इताई, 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 ये कैडमियम से होती है, ये किससे होती है? कैडमियम से होने वाली बीमारी है। नेक्स्ट आ जाता है मिनी माता क्या जाता है बच्चा? मिनी माता, मिनी माता डिसीज होती है मरकरी पॉइजनिंग से। किससे होती है? मरकरी पॉइजनिंग। लिख लीजिए इनको, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट डिसीजेज हैं। शाबाश। न्यूमोकोनोसिस, शाबाश, सही है ना? Itai itai cadmium, Minamata mercury, blue baby syndrome, nitrate ion. हाँ बेटा मैंने किए हैं डार्क, जिससे कि आपको ज्यादा टेंशन ना हो, समझ लें आप। नेक्स्ट, गुड। चलिए अब कर लेते हैं कुछ वैसे क्वेश्चंस, अब कर लेते हैं कुछ आपके आर्ट एंड कल्चर से जुड़े हुए क्वेश्चंस, थोड़े से सही क्वेश्चंस हैं, बताइए फटाफट। Very good, very good, very good, very good, very good, शाबाश। क्वेश्चन है कि recently archaeological survey of India ने हौज ए शमसी, जहां पे जलमुर्गी एक हिमालयन वर्ड आती है, उसको क्लीन किया है, हौज ए शमसी। तो क्वेश्चन आता है कि इसको किसने बनवाया था, हौज ए शमसी। तो एक चीज याद आएगी आपको, इनमें से किसी का नाम शमसी से स्टार्ट होता था? तुरंत बताइए, इनमें से किसी का नाम शमसी से स्टार्ट होता था? बिल्कुल सही, इल्तुतमिश, शमशुद्दीन इल्तुतमिश। पूरा नाम क्या था शमसुद्दीन का? शमशुद्दीन इल्तुतमिश। शाबाश। कहा गया है हौज ए खास, ये किसने बनवाया था? जहां पे जलमुर्गी एक हिमालयन बर्ड आती है, तो हौज ए खास किसने बनवाया था? शमसुद्दीन, शमशुद्दीन इल्तुतमिश, शमशुद्दीन इल्तुतमिश। नेक्स्ट, वेरी गुड, बहुत अच्छे, गुड।
Very good. Archaeological Survey of India found the relic casket during the excavation of site in Nalgonda district. The relics belonged to which religion? कि यहाँ पे नालकोंडा डिस्ट्रिक्ट में एक बुद्धिस्ट साइट थी, उसके एक्सकेवेशन के समय पर यहाँ पर बुद्ध जी से जुड़ी हुई कुछ चीजें मिली। तो ये किस रिलीजन से जुड़ी हुई साइट है? बुद्धिज्म से जुड़ी हुई साइट है। सी नालकोंडा बुद्धिज्म से जुड़ी हुई साइट है, जहाँ पर बुद्ध जी के जीवन से जुड़ी हुई कुछ वस्तुएँ मिली, मिली हैं। यहाँ के स्तूप को बोला जाता है फारी बोगी का स्तूप, क्योंकि ये यहाँ पर जो भी चीजें उन्होंने अपने जीवन में इस्तेमाल की थी उनसे संबंधित जहाँ पे वो दफनाई जाती हैं चीजें, उन्हें क्या बोलते हैं? फरी बोगी का स्तूप। शारीरिक स्तूप होते हैं जहाँ पर उनकी बोन्स वगैरह को दफनाया गया था, जिन्हें महास्तूप भी बोलते हैं। नेक्स्ट, शाबाश, बहुत अच्छे। नेक्स्ट, शाबाश। Which of the following statements are true? राजा महेंद्र प्रताप जी के बारे में याद है ना? राजा महेंद्र प्रताप और एक मुस्लिम थे बरकतुल्ला, जिन्होंने 1915 में अफगानिस्तान में एक प्रोविजनल गवर्नमेंट बनाई थी। याद है ना आपको? राजा महेंद्र प्रताप और बरकतुल्ला, जिन्हें सिल्क पेपर षड्यंत्र के लिए भी जाना जाता है, बरकतुल्ला। याद होगा आपको, अच्छे से अच्छे से कराया गया है ये क्वेश्चन। तो उन्हीं के बारे में कहा गया है कि राजा बरकतुल्ला केसर विल्हेम टू इससे पर्सनली मिले थे, वर्ल्ड वार वन के समय पर था ये। केसर विल्हम जर्मनी का राजा, प्रूसिया बोलते थे उस समय जर्मनी को, तो इससे पर्सनली मिले थे, ये बात बिल्कुल सही है। सेकंड, क्योंकि क्यों सही है, आप एक एक चीज को करते रहिए। इन्होंने फर्स्ट प्रोविजनल गवर्नमेंट बनाई थी वर्ल्ड वार के समय काबुल में, ये दूसरी बात भी इनकी से, दूसरी बात तो इनकी पक्का सही है, तो दूसरा जहाँ जाए वो सही हो जाएगा। फिर इनके बारे में उतनी ज्यादा इंफॉर्मेशन मैंने भी नहीं लिखवाई क्योंकि मैं वहाँ तक पहुँच ही नहीं पाया जो स्वतंत्रता सेनानी है इन सब के बारे में। पीस प्राइज के लिए 1932 में सोचो, ये पीस प्राइज के लिए भी नॉमिनेट हुए थे।
1913 में गांधी जी की कैंपेन में हिस्सा लिया था साउथ अफ्रीका, और 1925 में तिब्बत दलाई लामा से मिलने भी गए। 1913 गांधी जी की कैंपेन साउथ अफ्रीका, 1915 में लौटे गांधी जी, उससे पहले वो साउथ अफ्रीका थे। तो इनके बारे में, और जापान में इन्होंने world federation monthly magazine publish की थी, इनके बारे में सारी की सारी बातें एकदम सही हैं। ऑल राजा महेंद्र प्रताप ये उससे भी जुड़े हुए थे गदर आंदोलन से, तो वहाँ से भी कोई क्वेश्चन आता तो वो भी सही होता। सेकंड तो पक्का सही है, मैंने यही बता पाया हूँ मैं इसमें, बाकी सारी चीजें भी इनके बारे में क्या है, सही है। राजा महेंद्र प्रताप, क्लियर है, गुड। उत्तर प्रदेश के रहने वाले थे, हाथरस के, और मोहम्मडन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज से भी पढ़े हैं, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी जो बाद में बन गया। और 1932 में बिल्कुल सही नोबेल पीस प्राइज के लिए इनको नॉमिनेट किया गया था। बहुत अच्छे, शाबाश। नेक्स्ट आ जाता है Chandayan in Uttar Pradesh had found first ever habitation from the later phase of Harappan civilization. जब हड़प्पन सिविलाइजेशन बर्बाद हो रही थी 1900 से 1300 तक, तो वहाँ पे पाया गया है, यहाँ पर गंगा यमुना दोआब में मड के वॉल्स होते थे, किच-, अ, मतलब कीचड़ के, और फ्लोर लेवल्स होते थे 4 successive. Late Harappan period coincide during 2600 से 1900 बीसी। क्वेश्चन कहा गया इनमें से कौन-कौन से ट्रू हैं, तो लेट हड़प्पन पीरियड जो है वो 1900 से 1300 बीसीई है। क्या है वो? लेट हड़प्पन पीरियड जो है 1900 से 1300 बीसीई, इसके आसपास 5000 साल भी होगा तो भी चल जाएगा, क्योंकि अलग-अलग सबने फेस माना है। ये तीसरा वाला बिल्कुल गलत है, बाकी पहले और दूसरे सही है। चंदायन उत्तर प्रदेश में जगह है जहाँ पे फर्स्ट एवर मिला है हड़प्पन सभ्यता के पिछले वाले काल का पहला प्रमाण।
गंगा यमुना के दोआब में कैसे घर बनते थे, मड वॉल्स वगैरह के, तो उसके बारे में पूरा इसको बताया गया है। नेक्स्ट, शाबाश। कोई कोई क्वेश्चन आपको समझ में नहीं आएगा क्योंकि इसका बेसिक आपको पढ़ना बहुत जरूरी रह जाएगा, ठीक है बच्चा। और जो अमृता विश्नोई मैंने अवार्ड बताया था उसमें एक लाख रुपए मिलते हैं। तो ये मुझे लगता है कि क्वेश्चन पुराना, एक सेकेंड। संगीत नाटक अकेडमी, संगीत नाटक अकेडमी का चेयरमैन, संगीत नाटक अकेडमी, अकेडमी का चेयरमैन, वेरी गुड, शेखर सेन, बिल्कुल सही, Shekhar Sen. Sangeet Natak Akademi ministry of culture उन्नीस सौ बावन में बनी थी, तो इसका चेयरमैन कौन है? Shekhar Sen. Good. Next, Shekhar Sen. Next आ जाता है national heritage development and augmentation योजना हृदय, जो हमारे रिच कल्चरल हेरिटेज को बचाए रखना चाहती है हृदय योजना। इसमें क्या है, बारह सिटीज को सिलेक्ट किया गया है पहले फेज में हृदय की सेंट्रल स्कीम में, जिसको प्रसाद के साथ जोड़ा जाएगा सौ करोड़ रुपए में। और इसमें अर्बन प्लानिंग, इकोनॉमिक ग्रोथ और हेरिटेज कंजर्वेशन ये सारे आ जाएँगे। इसमें क्या है, पहले तो हेरिटेज सिटीज को चुना जाएगा, उसके बाद में उसको प्रसाद स्कीम से जोड़ दिया गया है, और वहीं सौ करोड़ रुपए का फंड दोनों को जोड़ने के लिए बनाया गया है, जिसमें कि जो पिलग्रिमेज साइट है जहाँ पर तीर्थ यात्रा करने जाते हैं वहाँ का इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत अच्छा हो सके। इससे इकोनॉमिक ग्रोथ तो सिंपल सी बात है होगी होगी, अर्बन प्लानिंग भी सही होगी। तो इसका मतलब सारे के सारे सही है एकदम। हृदय, इसके फुल फॉर्म है the national heritage development and augmentation योजना, जो हमारा हेरिटेज है, जो हमारी विरासत है, उसके विकास के लिए हृदय योजना।
नेक्स्ट आ जाता है शाफ, शाबाश। ऐसे क्वेश्चन current affairs के हैं ज्यादातर। शाबाश। नेक्स्ट आ जाता है, एक सेवनटीन्थ सेंचुरी के प्रीस्ट और मिशनरी जोसेफ वाज, जोसेफ वाज को संत घोषित किया पोप फ्रांसिस ने। पोप फ्रांसिस जी ने जोसेफ वाज को संत महसूस, मतलब सो जोसेफ वाज जी को संत घोषित किया। तो वो किस देश में काम करते थे? कैथोलिक चर्च के रिवाइवल के लिए। बेटा हेल्पिंग तो है ये सिखा, आप ऐसा मत सोचना कभी भी। श्रीलंका बिल्कुल सही। नेक्स्ट, शाबाश, श्रीलंका बिल्कुल सही। नेक्स्ट, अरे यार आरपीएफ के लिए आप पढ़ते रहिए बच्चा। एएलपी में सिर्फ ऐसा समझ लीजिए कि उसमें 50 नंबर की वो चारों सब्जेक्ट तो हैं ही तो कॉमन ही हैं, तो दोनों में कॉमन ही चारों के चारों, इसमें बस जीके को बढ़ा दी। कितना अच्छा क्वेश्चन है, very good. Annual gathering of youth during national youth week, ठीक है, 12 से 16 जनवरी मनाया जाता है, कोई दिक्कत नहीं है। Birth anniversary of Netaji Bose, बिल्कुल नहीं। किसके लिए? Swami Vivekananda ji. Union ministry of youth affairs करती है, ये बात भी सही है। वेन्यू बेंगलोर था नहीं, संकल्प से सिद्धि ग्रेटर नोएडा था, गौतम बुद्ध यूनिवर्सिटी। तो पहला और तीसरा पॉइंट इसके बारे में बिल्कुल सही है, पहला और तीसरा पॉइंट इसके बारे में बिल्कुल सही है। नेक्स्ट, क्लियर है ना? पहला और तीसरा सी। सोचने वाली बात है क्योंकि यूथ किसके लिए मनाया जाता है? स्वामी विवेकानंद जी के लिए। नेक्स्ट, मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेर, मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेर, सलीम चिश्ती फतेहपुर सीकरी आगरा और निजामुद्दीन औलिया दिल्ली, सारे चिश्ती संप्रदाय के थे। चिश्ती, सुहरवर्दी, कादरी, ये सब सूफी सम, जो संप्रदाय होता है उसके सिलसिले होते हैं। नेक्स्ट, और जो सूफ, सो मतलब जो ऊनी कपड़ा ये लोग पहनते थे, खान कहा इनके जगह को कहा जाता है जहां पे रहते हैं सूफी। हम्म, वेरी गुड। सो गए बेटा शिखा? यार नींद आ रही होगी। विश्व मोहन खाना नहीं खा पाओगे मेरी कमाई पे आ गए तो। <laughs> आ जाओ, अभी दिल्ली दूर है। बिल्कुल सही। नेक्स्ट, अमरावती रिवर कृष्णा का स्थल महात्म्यम एंड महालिंगम मूर्ति, धरनी कोटा, जहां बुद्धा ने प्रीच किया, किस डाय-, किस डायनेस्टी की किंगडम थी? अमरावती किस डायनेस्टी की किंगडम थी? तो सातवाहन, सातवाहन अमर, अमरावती, सातवाहन, गौतमी पुत्र सतकर्णी, ये सब थे ना, ये सात वाहनों की कैपिटल हुआ करती थी अमरावती। शाबाश। नेक्स्ट, चलिए शाबाश। नेक्स्ट अमरावती, शाबाश। Amritsar was founded by Guru Nanak. The area under the city was part of the Indus Valley civilization. The city lies on the very famous Grand Trunk Road. तो सेकंड थर्ड सही है, फर्स्ट रॉन्ग है। सेकंड थर्ड सही है, फर्स्ट रॉन्ग है। क्यों? क्यों किसने फाउंड किया था अमृतसर? फटाफट से बताइए। शाबाश। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसका आंसर आ रहा है, बताइए जल्दी फटाफट से। वेरी गुड, बिल्कुल सही, गुरु रामदास जी।
हरमिंदर साहिब, स्वर्ण टेम्पल, श्री हरमिंदर साहिब भी बोला जाता है ना, Ramdas ji. Very good. Fourth guru, Buddha attained enlightenment under the Bodhi tree. Gaya के बारे में कौन कौन सी बातें सही हैं, जल्दी से बताइए। गया के बारे में कौन कौन सी बातें सही हैं? अब देखो कितनी बेकार सी बात है, कहा गया है कि बोध गया में भगवान बुद्ध जी को एनलाइटमेंट हुआ, ज्ञान की प्राप्ति हुई, तो वो कैसे वर्ल्ड हेरिटेज साइट नहीं होगा? और फर्स्ट महाबोधि टेम्पल अशोक ने बनाया, तो ये भी सही है। तो पहला और तीसरा सही है, दूसरा रॉन्ग है। ये भी वर्ल्ड हेरिटेज साइट में इंक्लूडेड है, बिल्कुल सही। अंशुमान कल आएगी बेटा, मतलब आज आएगी, अब सुबह रात में थोड़ी ना आएगी एक बजे वाइफ, आर, आरपीएफ की स्ट्रेटेजी। बोध गया बिहार, बिल्कुल सही। बोध गया बिहार, बिल्कुल सही, शाबाश, गुड, शाबाश। Buddha's life is incorrect combination, birth, lotus, enlightenment, Bodhi tree, renunciation, wheel, death, stupa. जल्दी बताइए रिनंसिएशन से कौन सी चीज जुड़ी हुई है? उनके रिनंसिएशन से कौन, कौन सी चीज जुड़ी हुई है? शाबाश, इनकरेक्ट है। तो अगर व्हील तो धर्म चक्र परिवर्तन, जब उन्होंने पहला उपदेश दिया था, व्हील किससे संबंधित है? फर्स्ट सरमन, फर्स्ट सरमन जब उन्होंने घर त्यागा था रिनंसिएशन, तो कौन सा है उसका रिनंसिएशन का बताइए? डेथ तो स्तूप है, बिल्कुल सही है। एक महापरिनिर्वाण, उनके पैरों के निशान भी हैं, वो अलग चीज है। Enlightenment, Bodhi tree, birth, lotus. Renunciation का बताइए, रिनंसिएशन, रिनंसिएशन का क्या होगा? व्हील हो गया, फर्स्ट सरमन जो उन्होंने सारनाथ में दिया था।
हाँ बेटा प्रवेश वशिष्ठ, एक बज के छब्बीस मिनट में इस बात को नोट कर लो। सीबीटी वन की जो वीडियोस है ना उनसे एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं आने का सीबीटी टू का। हॉर्स क्या था बच्चा? बिल्कुल सही। जब वो घर से निकले थे तो किसमें निकले थे? हॉर्स। चन्ना, कंथक उनके घोड़े का नाम था, चन्ना उनके सारथी का। शाबाश। हॉर्स, आवर्स नहीं बेटा, हॉर्स। मानसी, शाबाश बच्चा। नेक्स्ट, बहुत सारी चीजें। त्रिपिटक बुद्ध धर्म की सबसे इंपॉर्टेंट त्रिपिटक, त्रिपिटक बोलते हैं जिनको। विनय पिटक, विनय मतलब आप किसी से कैसे आचार व्यवहार करोगे, कि जो बौद्ध भिक्षु होते हैं उनके आचार व्यवहार से संबंधित। नेक्स्ट होता है सुत्त पिटक। सुत्त मतलब जिसमें उपदेश है, बुद्ध धर्म बुद्ध जी के उपदेश हैं जो उन्होंने आनंद को दिए हैं। एक होता है अभिधम्म पिटक जिसमें फिलॉसफी बताई गई है। थ्री पिटक, थ्री रत्न होते हैं बौद्ध धर्म संघ, ये होते हैं बौद्ध धर्म के तीन रत्न, और ये होते हैं थ्री पिटक, बौद्ध धर्म की प्रमुख धार्मिक किताबें। एक और बताइए, चलिए ये सही है। Next, who was the chairman of fourth Buddhi Buddha council? चौथी बुद्धा काउंसिल हुई कहां पे थी, कौन चेयरमैन था? फोर्थ बुद्धा काउंसिल, ये मुझे लगता है ये हुई थी कुंडलवन कश्मीर, हुई थी ना कुंडलवन कश्मीर, बुद्ध फोर्थ कुंडलवन कश्मीर। इसमें उस समय राजा कौन था? कनिष्क। कुंडलवन कश्मीर राजा था कनिष्क और चेयरमैन थे वसुमित्र। ये मैंने अच्छे से कराई है सारी की सारी। हाँ हैरी कल लेकर आऊंगा बेटा जी, अभी आप कहीं से मत पढ़िए प्रभाकर, मैंने ये सब करा दिया। अभी बहुत सारे इन्फिनिटी से पूछो आप सारी बातें, वो बता देंगे कि आपको कि बताए नहीं किया है नहीं किया है, सारा मैंने सब करा रखा है ये। अब नहीं पढ़े तो बताओ मैं क्या बताऊं। बहुत अच्छे। हीनयान और महायान में दो फाड़ हो गए थे, दोनों बिल्कुल अलग अलग हो गए थे, रिजल्ट ये आया था। अश्वघोष भी थे इसमें शायद। महावीर जी ने आंसर बताइए इसका पंद्रहवें का। महावीर जी ने वेद और वैदिक रिचुअल्स को रिजेक्ट किया, बिल्कुल सही, तभी तो नया धर्म बना। भाई जितने भी, चाहे बौद्ध धर्म हो, चाहे जैन धर्म हो, चाहे कोई और धर्म हो, इस्लाम को छोड़ के, ये भारत में धर्म सुधार आंदोलन से तो इनका जन्म हुआ है। जब जिसने भी वैदिक रिचुअल्स को रिजेक्ट किया, नया धर्म शुरू कर दिया।
धर्म, पुराने जमाने में धर्म और समाज के बीच में बहुत गहरा रिश्ता हुआ करता था। जब कोई पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशंस नहीं थी, ये पार्टीबाजी नहीं थी, जब कोई संविधान वगैरह नहीं होता था, तो धर्म ही होता था जो किसी समाज को नियम कानून में बांधने का काम करता था। बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है ये। He did not believe in the existence of God, बिल्कुल सही, एग्जिस्टेंस ऑफ गॉड में बिलीव नहीं करते थे। ये कर्म और ट्रांसमाइग्रेशन ऑफ सॉइल, जैसा कर्म करोगे वैसे ही आपका जो सोल है, जो आत्मा है, उसको एक रूप मतलब एक शरीर से दूसरे शरीर में, उसमें बिलीव करते थे, ट्रांसमाइग्रेशन, कर्म। तो तीनों के तीनों पॉइंट इनके बिल्कुल सही हैं, फर्स्ट, सेकंड और थर्ड, तीनों के तीनों सही हैं। फाउंडर ऑफ जैनिज्म नहीं थे बेटा ये, जैनिज्म के फाउंडर तो ऋषभनाथ थे। ये 24वें और अंतिम तीर्थंकर, तीर्थंकर थे जिन्होंने सबसे ज्यादा प्रभाव डाला जैनिज्म को फैलाने में। सबसे ज्यादा भूमिका किसकी हुई है? 24वें तीर्थंकर महावीर स्वामी। नेक्स्ट, हाँ नहीं बच्चा, क्वेश्चन नंबर 16, consider the following statements regarding evolution of Indian paintings. जो भारतीय पेंटिंग्स है उनके एवोल्यूशन के बारे में बात कीजिए। There is no definite evidence from the Indus Valley civilization of any painting activity. आपको करेक्ट बताना है, कोई डेफिनेट एविडेंस नहीं है। आपने जिसने भी इंडस वैली सिविलाइजेशन को पढ़ा है, सिंधु घाटी सभ्यता, वहां कहीं भी पेंटिंग की बात, पेंटिंग की बात नहीं की गई है। सील, अच्छे अच्छे शहर, इन सब की बात की गई है। गुप्ता पीरियड जब अजंता एलोरा बाघ केव बनी थी, तब उस समय जो हमारे यहाँ की पेंटिंग्स थी वो हाईएस्ट जेनिथ पे थी, टॉप पे थी। बिल्कुल सही, अजंता की केव्स देख के कोई भी बता सकता है जो पेंटिंग्स है वो बहुत ही जबरदस्त है वहां की। आगे क्या कहा गया है कि paintings were largely absent from South India till ancient. तो ये बात तो करेक्ट नहीं है कि हिस्ट-, मतलब साउथ इंडिया में पेंटिंग्स गायब थी, साउथ इंडिया में भी पेंटिंग्स वगैरह बहुत प्रचलित थी। तो इसमें पहला और दूसरा करेक्ट है कि ला-, मतलब इंडस वैली सिविलाइजेशन में कोई लार्ज एक्टिविटी नहीं हुई, गुप्ता पीरियड में अपने जेनिथ पे थी। और बाकी भैया हम्म, वो नहीं सोचते थे कि सोल गॉड का पार्ट है, शाबाश। चलिए, तो पहला और दूसरा सही है, मतलब साउथ इंडिया में उस समय मिलती थी। और ये बात क्लियर हो गई कि इंडस वैली सिविलाइजेशन में कोई भी एविडेंस नहीं मिला है। क्वेश्चन नंबर 16 हो गया। क्वेश्चन नंबर 17 कितने हैं ये? 20 है, शाबाश।
Very good. Ajanta cave painting के बारे में कहा गया है। देखो, क्योंकि एक कैलाशनाथ टेम्पल है सेवंथ सेंचुरी का, वहाँ पे फेशियल फीचर्स जो हैं, जो चेहरे के मंदिर की मूर्ति के बनाए गए, उनको बहुत ही स्टाइल से बनाया गया है। किंग राज राजा जिसने बृहदेश्वर मंदिर का निर्माण कराया, उसकी लाइफ के बारे में भी पेंटिंग्स बनी हुई हैं, तो हम साउथ के बारे में नहीं कह सकते। जा अजंता बिल्कुल खत्म हो गई जैसे उन्होंने जैन की बात कही, क्योंकि वो जो जातक कथा होती है वो बुद्ध जी के जीवन, प्रीवियस जीवन से जुड़ी हुई है जातक कथाएँ, ठीक है। तो पहला वाला गलत हो गया। प्रिंसिपल करेक्टर्स जो हैं in most of the designs are in heroic proportion, बिल्कुल सही। तो सेकंड सही है, पहला वाला गलत है, क्योंकि जैन पेंटिंग्स नहीं है वो, बुद्धिज्म धर्म की पेंटिंग्स है। और जातक कथा महावीर बुद्ध, लॉर्ड बुद्ध, भगवान बुद्ध के पुराने जन्म से संबंधित है। सनी अभिषेक, आपको लगता है मैंने साइंस छोड़ दी, सुबह क्लास नहीं ली, उससे पहले नहीं, दिवाली तो मनाने गया था बाबू घर दो दिन के लिए बीच में। जब आप लोग ऐसे कहते हो तो मुझे बड़ा दिमाग अच्छा नहीं लगता यार। अभिजीत वो बहुत पुरानी नई बात बेटा, वो बहुत अलग हो जाएगा, अभी नहीं। बिल्कुल सही। Mughal paintings were a unique blend of Indian, Persian and Islamic styles. One of the first productions of that school of miniature painting was the Hamzanama series. बिल्कुल सही। While Aurangzeb was a great patron of paintings, Akbar has no interest. ये तीसरा वाला तो गलत हो गया, अकबर का बहुत ज्यादा इंटरेस्ट था पेंटिंग्स में, तो तीसरा वाला गलत है, पहला और दूसरा सही है। हमजानामा जो महाभारत का कुछ सीन है हमजानामा से है, बिल्कुल सही, शाबाश, बहुत अच्छे। पहला दूसरा, क्वेश्चन नंबर 19 20, क्वेश्चन नंबर 19 20। हाँ, औरंगजेब बड़ा खतरनाक आदमी था, इसको से जिंदा पीर कहा जाता है। अपना खर्चा कुछ ही खुद ही चलाता था, टोपियाँ बुनता था, अपना खर्चा खुद ही चलाता था, इसलिए उसको जिंदा पीर कहा जाता है। शाही खजाने से नहीं लेता था। गुड।
मधुबनी पेंटिंग, तो इसमें तो अपने आप ही गलत हो गया क्योंकि मधुबनी पेंटिंग बिहार की है, तो पहला तो अपने आप ही गलत हो गया। जहां जहां पहला है वो भी गलत हो गया, पहला तीसरा देखो अपने आप ही गलत हो गए। पहले से ए वाला भी गया, पहले से डी वाला भी गया, ऑल आर करेक्ट बताया जा रहा है तो ये भी गया, सी वाला भी, कौन सा बच गया, बी वाला, अपने आप ही सही हो गया। Painting finger, twigs, brush, nib pens, match stick, natural dye से की जाती थी। ज्योमेट्रिकल पैटर्न बिल्कुल सही है मधुबनी स्टाइल में। Themes and designs Hindu deity Krishna, Rama, Shiva, Durga, इन सब की होती थी, ये भी सही है। तो इसका ऑप्शन सही है बी, दूसरा व तीसरा। मधुबनी पेंटिंग बिहार की है। नेक्स्ट, ये तो कोई पेंटिंग के बारे में थोड़ा बहुत भी जानता उसके लिए भी बहुत इजी होगा। मधुबनी पेंटिंग बहुत इजी होगा उसके लिए भी। Next, Deccan paintings, it is one of the three schools of South Indian, Mysore and Tanjore के बाद में। कलर्स जो थे डेक्कन स्कूल के रिच थे, ब्रिलियंट होते थे, नॉर्दर्न पेंटिंग से डिफरेंट होते थे। साउथ के तो नॉर्थ से कुछ तो डिफरेंट होगा ही होगा। और तीन पेंटिंग स्कूल हुए, तंजौर, मैसूर एंड डेक्कन, तो दोनों के दोनों बिल्कुल सही है, ऑल आर करेक्ट। तो हटा दीजिए इसको। देखिए इस तरह से कुछ मेरे तरफ से क्वेश्चन थे पैंतीस छत्तीस, कृपया इनको एक दो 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 बार पढ़ लीजिएगा। इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस आपको पेपर में दिखाई देंगे, उनमें आप कम से कम एलिमिनेशन से कुछ ना कुछ हेल्प आपको मिलेगी। रिवीजन कर लेना अगर आपने पुराने नोट्स वगैरह बनाए हो। मैं फिर भी कह रहा हूँ जितना मैंने पढ़ाया है आपका अस्सी परसेंट काम उसमें से आसानी से हो जाएगा। थोड़ी सी मुझसे गड़बड़ हो गई, उसको ठीक करूँगा, ठीक है। तो आप ख्याल रखिएगा अपना, मिलते हैं कल फिर से। थोड़ी सी और लंबी क्लास रखने की कोशिश करते हैं, इसे सौ क्वेश्चन पचास क्वेश्चन करने की कोशिश करते हैं, ठीक है बच्चा। फिर थैंक यू, इतने सारे लोग जुड़े रहे, लास्ट में भी काफ़ी हैं, एक बज के सैंतीस मिनट हो रही है। आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया, मिलते हैं फिर से नेक्स्ट। और चार लाख आप लोगों का परिवार हो गया है, तो उसके लिए भी आप लोगों को बहुत बहुत शुभकामनाएं। तब तक के लिए थैंक यू, जय हिंद, बाय।